Hello friends, how are you? I hope you all are fit and fine and at home. So friends, in continuation of chapter 3, give and take, we will discuss some more topics, some more questions. So let us start. तो कल का meaning जो है, कल आपको बताया गया था, meaning of give and take, give का meaning क्या होते है, बच्चो, give का meaning होता है, देना, to give money, object or things to someone, किसी को कुछ देना, और take का मतलब क्या बताया था, लेना, to take money, object or things from someone, और mathematical meaning आपको कल बता चुका हूँ, मैं, give का जो mathematical meaning होता है, give means subtraction, और subtraction में कोई भी value क्य होती है, decrease होती है, और take means addition, और addition में कोई भी value क्या होती है, increase होती है, तो यह जो topic है, यह जो meaning है, mathematical meaning, यह मैं कल आपको समझा चुका हूँ, examples देखे, आज होप आपने वो वीडियो देखी होगी, तो next शलते हैं बच्चो, यहाँ पर क्या है, आज का जो topic है, addition and subtraction, throw, jumping, तो ह आप हम jumping किसमें करेंगे, तो jumping हम करेंगे इस table में, तो यह जो आपके पास given table है, यह जो table है, आपके पास, आपकी book में chapter के front page पे ही है यह table, तो देखिएगा, यहाँ पे क्या है, बच्चो, यह kittu है, और kittu का यह बड़ा सा यह जो क्या है, kittu का एक घर है, और इसमें कि table जो है, यह 10 by 10 की एक table है, जिसमें 1 से लेके 100 तक की क्या है counting है, और इसमें बच्चो 1 से 10, 11 से 20 ऐसे करते करते हैं, आप 100 तक की counting है, तो इसमें कुछ खास बाते हैं, तो वो बताते हैं, तो kittu कहती है, कि आप कहां पे हो इस time 2 पे खड़े हो, ठीक है, तो 2 से आपको कहां पे jump करने है, 12 पे, तो आपके बास दो रास्ते हैं, पहला रास्ता, यह कहती है कि 2 में, अगर आप 10 add करोगे, तो आपको क्या मिल जाएगा, 12, तो यानि कि आपको कितने step चलने 10 steps, तो 2 से आप जाओगे, एक तो लंबा रास्ता है, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10 के बाद 11 and 12, ठी तो लंबा रास्ता है, ठीक है, step by step जालोगे, तो आप कितने step count करोगे, 10 steps, और एक shortcut भी है, और shortcut क्या है, shortcut में आपको direct इस 2 से, जंप करना है, कहां पे jump करना है, 12 पे, 2 से direct कहां पे jump करना है, 12, 1 row up, ठीक है, you can jump 1 row up, ठीक है, and you will be at 12, ओके बच्चों, तो यहां पे कहना चा jumping, तो आपको यहां पे एक चीज पता लग दिक गई है, तो यहां पे जो jump है, ठीक है, तो one jump, जो है, one jump is equal to कितने step, how many steps, 10 steps, तो एक jump जो आप लगाते हो, उपर की तरफ वो कितने steps के equal है, 10 steps के equal, ठीक है बच्चों, तो देखिए, we can jump up one row, और दूसरा, यहां पे, a jump from 2 to 12 is like taking how many steps, तो यह मैं आपको बता चुका हूं, 10 steps, चलिए next, तो यहां आपको जो बताया दार है, उसे ध्यान से सुनिए, बच्चों, मान लो आप अभी 12 पे हो, और आप एक step upward jump कर देते हो, तो कहां पे आओगे आप, 22 पे, क्योंभी, 12 प्लस 10, अगर आप करोगे, तो कितना आएगा, 22, ठीक है, और मैंने आपको बताया था, जब आप उपर की तरफ jump करते हो, तो 10, 10 increase होता जाएगा, तो आपको यही चीज़ आपको याद रखनी है, यानि के जो upward jump, उपर की तरफ जो आप एक jump लगाते हो, वो किसके equal है, 10 के equal है, यानि के plus 10 के, similarly, मान लो आप 72 प जब लगाते हो, तो उसमें क्या होगा, 10 जो है, वो add नहीं होगा, क्या होगा, subtract होगा, तो आपको यह याद रखने है, upward jump जो है, वो किसके equal है, plus 10 के, और downward jump जो है, वो किसके equal है, minus 10 के, simple, next देखिए बच्चों, यहाँ पे table का ही एक part है, left to right, यह वाली side जो है, वो left है, औ तो माल लो अभी आप का हो, 15 पे, तो 15 से अगर आप right में एक jump लगाते हो, तो क्या मिलेगा आपको, 16, कितना step चले आप, one step, 15 plus one, तभी तो 16 आएगा, अगर आप 16 से एक step और करते हो, तो क्या मिल जाएगा, 17, यानि कि अगर आप right side में jump लगाते हो, तो क्या होगा, plus one, क्य 15, यानि कि क्या हो रहे हैं आपे, subtraction हो रही है, यानि कि अगर आप left में jump लगाते हो, तो one जो हो, तो है, वो क्या हो जाएगा, subject, तो आपको, ये दो बातें याद रखनी हैं, एक तो right में jump करेंगे, तो क्या होगा, plus one, left में jump करोगे, तो minus one, upward jump करोगे तो, plus 10, और downward jump करोग है now try one jump from 14 14 ये टेबल का एक पार्ट दे रखा है बच्चो आप 14 पे हूँ 14 से आपने अपवर्ड जम्प कर दी तो मैंने आपको बताया है जब आप अपवर्ड जम्प करते हो तो कितना एड होता है 10 यानि के 14 प्लस क्या करोगे 10 और 14 प्लस 10 तो कितना आएगा आपके पास 24 ठीक है तो आपने इस 24 को वह जो आपके पास टेबल है यह जो बॉक्सिस है तो यहाँ पर इस 24 क्या करना है कलर कर देना है ओके बच्चो कर लोगे next चलते हैं next time आ चुके हैं हम इस question पर है how will I go from 22 to 41 अभी आप कहां पर हो 22 पर जाना कहां है 41 पर तो उसके लिए क्या करना है सबसे पहले आप step by step चलोगे तो आप क्या करोगे एक जंप लगाओगे 22 से 32 अपवर्ड जंप लगा दी फिर 32 से एक जंप और लगाओगे 42 अब 42 से हम कहां जाना है लेफ्ट में ह आपाइए है और एक जंप लगाई है लेफट साइड में तो अप्वर्ड जंप मींस 10 एक अपवर्ड वन वन जंप जो अब अप्वर्ड लगाते ओ तो वह 10 की क्योल होती है आपने two jumps लगाई है यानि के 10 in two how much 20 और आपने लेफट में जंप लगाई है तो उसके नाम का क् करोगे तो 20-1 यानि कि आपने टोटल कितने स्टेप्स कावर किए है 19 स्टेप्स कि इस लियर यहाँ पे देखिए बच्चो आप और थे आप थे अब भी आप यहाँ पे थे 22 पे 22 में आपने कितने स्टेप रेट रेड है आपके रेड जंप लगाई आपने 2 1 red jump जो है upward jump जो है वो 10 के equal है या और 2 लगाई है तो 20 22 प्लस 20 करोगे तो कितना आएगा 42 42 और फिर left में jump किया तो 42 में से subtract करोगे 1 और 1 subtract करके आपको क्या मिल गया 41 ठीक है बच्चो अच्छा steps कितने कवर रखिये हैं तो आपको बताया है अपवर्ड जंप में 10 step होते हैं 2 अपवर्ड थे तो 20 और एक left में था तो एक कम कर दोगे एक subtract कर दोगे तो 20-1 तो 20-1 कितना जाएगा यहां पर 19 कितना जाएगा 19 सिंपल चलिए next देखते हैं यह उच्छो कुछ questions है इजी question है बिल्कुल इसमें आपको कुछ नहीं करना additional subtraction की question है तो आपने इने solve करना है और जो भी answer आएगा उसे box में जाके fill करना है कि to home में तो देखिए 10 less than 34 तो 34 में से 10 less करना है यानि कि 10 को क्या करोगे आप subtract करोगे तो जब आप 34 में से 10 subtract करते हैं you will get 24 तो आपने वहाँ पर 24 पर क्या कर देना है color कर देना है ओके बच्चो एक और बताता हूं नेक्ट तो बिल्कुल इजी है बी पार्ट 53 माइनस 20 तो 53 में से 20 आप subtract करोगे और जो answer आएगा उसे box में color कर दोगे यह देखिए 11 more than 31 तो यह 31 है more का मतलब क्या आता है add करना जादा होता है न more का means जादा तो 11 more than 31 यानिके 31 में कितना जादा 11 तो आप add कीजिए 1 plus 1 2 और 3 plus 1 4 तो 42 को आप क्या कर दोगे वहाँ पर color कर दोगे आपका answer 42 आया ऐसे आपको यहाँ पर क्या करने है 11 less than 66 तो 66 में से क्या subtract करोगे 11 तो 66 मेंस 11 ओके बच्चो ऐसे ही इसके और भी पार्ट से मैं आपको assignment send करूंगा तो आपने उन सभी questions को solve करना है और जो answer आएगा उसे box में जाके color कर देना है fill कर देना है ओके बच्चो तो आज के लिए इतना ही thank you बच्चो